सो हेलो गाइस, आप सभी को फिर से स्वागत करता हूँ मेरे YouTube channel Moto Vlogger Vijay Thapa पे। तो आप देख सकते हो bajaj की तरफ से लेटेस्ट bike लॉन्च कर दिया गया है bajajpulsar N160। तो इस बार bajaj ने काफ़ी बढ़िया चेंज किया है लुक्स के मामले में। आप देख सकते हो काफ़ी स्पोर्टी, काफ़ी दमदार bike दिखती है। मतलब ये जो bike है ना, मतलब कंपेयर ही नहीं कर सकते कि ये सही में bajaj की bike है। तो आप देख सकते हो लुक काफ़ी बढ़िया है, मतलब इतनी स्पोर्टी फील देती है ना। तो इस वीडियो में मैं quick review and walk around करके आपको बताने जा रहा हूँ, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। तो स्टार्ट करते हैं इसकी एक्स शोरूम प्राइस, जो कि स्टार्ट होती है one lakh twenty two thousand जो है सिंगल डिस्क वेरिएंट का, और one lakh twenty eight thousand जो कि है top variant dual channel ABS का। तो आइए जानते हैं इसकी टॉप फीचर्स के बारे में, जिसमें इंजन आपको मिलते हैं 164.82 सीसी का और इंजन टाइप रहते हैं इसमें single cylinder, four stroke, two valve, oil cooled with FI technology. So guys, FI technology के साथ आती है ये bike. सो जिसका maximum power up to 16 PS at 8750 RPM और इसमें मैक्सिमम टॉर्क जो जनरेट करती है up to 14.65 newton metre torque at 6750 RPM के साथ आती है। और सेफ्टी के हिसाब से हाँ guys, front and rear disc brake के साथ आती है विद डुअल चैनल ABS के साथ। तो इंडिया में आपको 150 या 160 के सेगमेंट में डुअल चैनल ABS के साथ कोई भी bike देखने को नहीं मिल रही है। तो bajaj ने ये लॉन्च करके मतलब धमाका ही मचा दिया, तबाही मचा दिया मार्केट पे। और इसकी जो फ्यूल कैपेसिटी है गाइस वो आती है 14 लीटर्स की। तो इसमें जो स्पीड है गाइस, गियर बॉक्स जो आती है विथ 5 स्पीड के साथ आती है। और इसका जो कलर वेरिएंट है, इसमें 4 कलर वेरिएंट देखने को मिलती है गाइस। एक है ब्रुकलिन ब्लैक और नेक्स्ट है हमारा टेक्नो ग्रे और तीसरा नंबर है कैरिबियन ब्लू और last but not the least आती है रेसिंग रेड कलर पे। सो गाइस चलिए देखते हैं इसकी जो डुअल चैनल ABS की जो ब्रांडिंग है, जो लोगो है, काफ़ी बोल्ड लेटर में दिए गए हैं। ये देखिए काफ़ी बड़ा सा लेटर है। और इस bike को आप फ्रंट से देख सकते हो, मतलब कितने बढ़िया स्पोर्टी फील देती है। इसकी जो हेड लैम्प है, हेडलाइट काफ़ी बढ़िया आ रही है। और N160 की ब्रांडिंग देख सकते हो यहाँ पे। तो पिलियन राइडर के फुट रेस्ट भी दी गई है, काफ़ी बढ़िया क्वालिटी में। आप देखिए ऑन करने के बाद किस तरह की लुक्स आती है आप देख सकते हो। तो गाइस कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करना आपको कौन सी कलर वेरिएंट ज़्यादा पसंद आई। अगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से आप देखते हो मेरे को ब्लैक ज़्यादा पसंद आई, काफ़ी यूनिक लगा मेरे को, बहुत ही स्पोर्टी फील देती है। तो आप भी ज़रूर से कमेंट करना। और ये रहा इसका डिजिटल मीटर।